Good morning everyone, welcome to Aniket GK study. आज जिस टॉपिक पे हम डिस्कशन करने वाले हैं वह है Samajik anusandhan. तो अगर आप एक Sociology के स्टूडेंट हैं तो आज आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज हम Samajik anusandhan के अर्थ, परिभाषा और विशेषताओं के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। Samajik anusandhan का महत्व, उसकी Vaigyanik padhati और Utkalpana को हम नेक्स्ट video में डिस्कस करेंगे, क्योंकि अगर एक ही दिन में हमने इन पांचों टॉपिक्स पर डिस्कशन किया तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो चलिए डिस्कस करते हैं Samajik anusandhan का अर्थ और परिभाषा और उनकी विशेषताओं के बारे में। तो हमारा जो पहला टॉपिक है वह है Samajik anusandhan का अर्थ, meaning of social research. तो Samajik anusandhan में दो शब्द हैं, पहला है सामाजिक और दूसरा है अनुसंधान। सामाजिक का अर्थ होता है समाज से संबंधित और अनुसंधान को अंग्रेजी में रिसर्च कहते हैं, जिसका अर्थ होता है पुनः खोज करना। ओके, जिसका अर्थ क्या होता है? पुनः खोज करना। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इन दोनों वर्ड्स का मत-, मीनिंग पता है अच्छे से तो आप अपने अकॉर्डिंग Samajik anusandhan की डेफिनेशन दे सकते हैं। अगर आपको सामाजिक और अनुसंधान इन दोनों वर्ड्स की मीनिंग अच्छे से क्लियर है तो आप अपने अकॉर्डिंग Samajik anusandhan की डेफिनेशन दे सकते हैं, जैसा कि आगे मैंने दिया है। देखिए, Samajik anusandhan kya hai, what is social research. तो देखिए, जब समाज से संबंधित किसी भी घटना का क्रमबद्ध तरीके से बार-बार खोज किया जाता है तो उसे Samajik anusandhan कहते हैं। क्लियर है? अब देखिए यहाँ पे उन दोनों वर्ड्स का यूज़ मैंने कैसे किया। सामाजिक का अर्थ क्या होता है? समाज से संबंधित। ओके, और अनुसंधान का अर्थ क्या होता है? बार-बार खोज करना। तो देखिए दोनों वर्ड से डेफिनेशन तैयार हो गई कि जब समाज से संबंधित किसी भी घटना का क्रमबद्ध तरीके से बार-बार खोज किया जाता है तो उसे Samajik anusandhan कहते हैं। तो फ्रेंड्स, इसीलिए आप इन दोनों वर्ड्स के मीनिंग को अच्छे से याद रख लीजिए, ओके, ताकि आपको डेफिनेशन देने में कोई भी दिक्कत ना हो। क्लियर है? अब देखते हैं परिभाषा, ओके, डेफिनेशन देखते हैं जो कि कुछ विद्वानों के अको-, अकॉर्डिंग दी गई है। जैसे कि यहाँ पे Mojar है, जो कि समाजशास्त्र के एक बहुत ही बड़े विद्वान हैं। तो Mojar के अनुसार है, सामाजिक घटनाओं व समस्याओं के संबंध में नए ज्ञान प्राप्त करने के लिए की गई व्यवस्था व छानबीन को ही हम Samajik anusandhan कहते हैं। ये Mojar के अनुसार है। देखिए स्टूडेंट्स, बहुत सारे टीचर्स आपको ये कहेंगे कि डेफिनेशन बिल्कुल एग्जैक्ट होनी चाहिए, मगर डेफिनेशन एग्जैक्ट होना ज़रूरी नहीं है। <clears throat> ओके, आप चाहे तो डेफिनेशन को अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं, बशर्ते कि उसका जो सेंस है वो नहीं बदलना चाहिए। ओके, जैसे Mojar जिस सेंस में बात कर रहे हैं, Mojar जिस अर्थ में बात करना चाह रहे हैं, उसी वही अर्थ वही सेंस होना चाहिए, भले आप दो चार वर्ड्स बदल सकते हैं। एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ। एग्जाम्पल जैसे अगर मैं इस डेफिनेशन को अपने अकॉर्डिंग लिखूँ तो कैसे लिख सकता हूँ? मैं लिख सकता हूँ, सामाजिक घटनाओं व समस्याओं के संबंध में जो नए ज्ञान प्राप्त करने की व्यवस्था है उसे ही हम Samajik anusandhan कहते हैं। या हम मैं इस तरह से भी लिख सकता हूँ कि समाज में जो सामाजिक घटनाएं होती हैं उनके संबंध में जब हम नए ज्ञान प्राप्त करने की व्यवस्था लागू करते हैं तो उसे हम Samajik anusandhan कहते हैं। ओके, तो देखिए कहने का मतलब यह है कि डेफिनेशन एग्जैक्ट होना ज़रूरी नहीं है। डेफिनेशन चाहे तो आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं, बस ये है कि उसका जो सेंस है वो नहीं बदलना चाहिए। सेंस जो है Mojar के अकॉर्डिंग ही होना चाहिए। ओके, जो जो भी मतलब जिस भी आप विद्वान की डेफिनेशन दे रहे हैं उसी का उसमें सेंस होना चाहिए। क्लियर है? अब बात करते हैं बोगार्डस के अनुसार। बोगार्डस क्या कहते हैं? तो बोगार्डस कहते हैं कि साथ साथ रहने वाले व्यक्तियों के जीवन में क्रियाशील अंतर्निहित प्रक्रियाओं की जानकारी प्राप्त करना ही Samajik anusandhan है। यानी जो समाज में व्यक्ति साथ साथ रहते हैं वो कुछ ना कुछ क्रिया भी करते हैं, और क्रिया करते हैं तो उसके बारे में जब जानकारी प्राप्त करते हैं तो उसे हम Samajik anusandhan कहते हैं। ओके, सी वी गुडे के अनुसार आदर्श रूप में अनुसंधान एक समस्या का सावधानीपूर्वक और निष्पक्ष भाव से किया गया अध्ययन होता है, जो तथ्यों की भिन्नता और उनके स्पष्टीकरण व सामान्यीकरण पर निर्भर होता है। ओके, अब है हिटने के अनुसार, ये बहुत ही इजी डेफिनेशन है, शॉर्ट डेफिनेशन है, आप चाहे तो इसको भी याद कर सकते हैं कि Samajik anusandhan में मानव समूह के संबंधों का अध्ययन किया जाता है। Samajik anusandhan में मानव समूह के संबंधों का अध्ययन किया जाता है। अब हम बात करेंगे हमारे दूसरे टॉपिक की विशेषताएं। किसकी विशेषताएं? Samajik anusandhan की विशेषताएं, characteristics of social research. Okay, तो जो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ social research यानी Samajik anusandhan की जो पहली विशेषता है, ओके, वो है सामाजिक जीवन से संबंधित। सामाजिक शोध करते समय या Samajik anusandhan करते समय हम सामाजिक जीवन के सभी पहलुओं का अध्ययन करते हैं। अब सामाजिक जीवन के सभी पहलू क्या-क्या हो सकते हैं? जैसे कि आपका एजुकेशन हो गया, एजुकेशन आपका सामाजिक जीवन का पहलू हो गया। ओके, एजुकेशन आपका सामाजिक जीवन का पहलू हो गया। ओके, इसके अलावा क्या हो गया? कल्चर हो गया, संस्कृति हो गया। ओके, संस्कृति हो गया आपका, संस्कृति आपका, संस्कृति आपका सामाजिक जीवन का पहलू हो गया। इसके अलावा कई पहलू हैं, जैसे कि आपका हो गया <clears throat> सामाजिक जीवन के पहलू गरीबी हो गया, रीति रिवाज हो गए, उसके बाद अनएम्प्लॉयमेंट हो गया, बेरोजगारी हो गई। ये सब क्या है? सामाजिक जीवन के पहलू हैं, सामाजिक जीवन के पहलू हैं। ओके, तो ये क्या है, जब हम Samajik anusandhan करते हैं, जब भी हम Samajik anusandhan करते हैं तो हम सामाजिक जीवन के इस तरह के सभी पहलुओं का अध्ययन करते हैं। ओके, अब देखते हैं दूसरी, सामाजिक प्रगति में सहायक। तो Samajik anusandhan या सामाजिक शोध करने से सामाजिक प्रगति कैसे होती है, ये कहा जा रहा है। तो जब हम Samajik anusandhan करते हैं या जब हम सामाजिक शोध करते हैं तो वहाँ पर हम क्या समाज के सभी पहलुओं का अध्ययन करते हैं। अभी हमने पिछले जो विशेषता है उसमें चर्चा की, जब हम Samajik anusandhan करते हैं तो उसके द्वारा हम समाज के सभी पहलुओं का अध्ययन करते हैं। तो जब अध्ययन करेंगे तो समाज में व्याप्त समस्याएं भी हमें पता चलेंगी, और समस्याएं पता चलेंगी तो हम उनका समाधान भी करेंगे। ओके, जिससे क्या होती है, समाज में प्रगति आती है, समाज को हम प्रगति की ओर ले जाते हैं। क्लियर है आपको? अब हम बात करेंगे पारस्परिक संबंधों की खोज। क्या है? पारस्परिक संबंधों की खोज, यानी समाज में अनेक घटनाएं अलग-अलग दिखाई देती हैं, परंतु उनके बीच पारस्परिक संबंध होता है, जिन संबंधों का पता Samajik anusandhan के द्वारा लगाया जाता है।
नेक्स्ट जो हमारी विशेषता है, जो चौथी हमारी विशेषता है Samajik anusandhan की, वह है नवीन ज्ञान की प्राप्ति। ये एक लाइन में है क्योंकि सामाजिक शोध जब हम करते हैं तो सामाजिक शोध के द्वारा हमें नए नए ज्ञान की प्राप्ति होती है, जो कि Samajik anusandhan की एक विशेषता होती है। पुराने तथ्यों का पुनः सत्यापन, पुराने तथ्यों का पुनः सत्यापन। Samajik anusandhan के द्वारा पुराने तथ्यों की जांच की जाती है और उनमें जो कमियां होती हैं उन्हें दूर किया जाता है। ओके, अब है हमारा Samajik anusandhan की प्रकृति वैज्ञानिक है। ओके, Samajik anusandhan में कल्पना तथा दर्शन का सहारा न लेकर निरीक्षण, परीक्षण तथा प्रयोग विश्लेषण पर आधारित Vaigyanik padhati का उपयोग किया जाता है। इन द सेंस Samajik anusandhan काल्पनिक न होकर, Samajik anusandhan की जो प्रकृति है वो काल्पनिक न होकर वैज्ञानिक है। क्या है? वैज्ञानिक है। क्लियर है? अब आखिरी जो हमारी Samajik anusandhan की विशेषता है, जो हमारा सातवीं विशेषता है, वह है Samajik anusandhan अनुभव परक। सामाजिक शोध करते समय अध्ययनकर्ता सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं करता है, अध्ययनकर्ता स्वयं अनुभव किए जाने वाले तथ्यों पर जोर देता है। अध्ययनकर्ता क्या करता है? जो स्वयं अनुभव करता है, स्वयं जो अनुभव करता है उस पर वो जोर देता है। ओके, तो Samajik anusandhan अनुभव परक है, यानी Samajik anusandhan करते वक्त अध्ययनकर्ता सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं करता है, वो क्या करता है? वो स्वयं अनुभव किए जाने वाले तथ्यों पर ज़्यादा जोर देता है। क्लियर है? आई होप फ्रेंड्स कि आज जिन भी टॉपिक्स पे हमने डिस्कशन किया है वो आपको क्लियर हो गई होंगी। अगर आपको क्लियर नहीं हुए तो वीडियो को रिवाइज़ करके देख लीजिएगा। अगर उसके बाद भी आपको कहीं पे कंफ्यूजन रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में बोलिएगा, मैं आपको ज़रूर, मैं उन टॉपिक्स को फिर से क्लियर करने की कोशिश ज़रूर करूँगा। ओके, तो आज हमने किन किन टॉपिक्स पर डिस्कशन किया है? आज हमने Samajik anusandhan के अर्थ को समझा, उसकी परिभाषा को समझा और विशेषताओं को समझा। ओके, नेक्स्ट video में हम बात करेंगे Samajik anusandhan के महत्व के बारे में, Vaigyanik padhati के बारे में और Utkalpana के बारे में। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट video में।